जब हम विज्ञान में हुई खोजों की बात करते हैं तो एक चीज तो साफ हो जाती है कि बहुत सी ऐसी चीजे हैं जो आज हमें भले ही आम लगें पर जब इनके आविशकार हुए थे तो ये किसी चमतकार से कम नहीं थी लेकिन आज भी हम अगर अपनी जीवें शैली देखें तो भले ही इन आविशकारों के उन्नत रूब अब हमारे पास हैं पर अगर ये चीजें नहीं होती तो क्या होता आज हम आपके लिए कुछ ऐसे ही आविशकारों की लिस्ट लाएं हैं मोबाइल फोन का आविशकार मोबाइल फोन का आविशकार अमेरिकी वैग्यानिक मार्टिन कूपर ने किया था इन्होंने सबसे पहले मोटरोला का मोबाइल फोन बनाया था जिसका वजन दो किलोग्राम था मोटर साइकल का आविशकार सबसे पहले पेट्रोल से चलने वाला मोटर साइकल सन 1855 में जर्मनी के आविशकारक गौटलिब डेमलर और विलहेम मैवेक ने बनाया था जिसका नाम डेमलर रिटवेगन रखा गया इसके बाद सन 1884 में एड़वर्ड बटलर ने लंडन में स्टेनली साइकिल शो में तीन पहिया का कॉमर्शियल डिजाइन दिखाया था और फिर 1888 में मेरविदर फायर एंजन कंपनी ने इस वहन का निर्मार किया था पैन का आविशकार दोस्तों पैन का आविशकार लदिसलाव जोस बिरो ने 1931 में किया था ये हंगरी के वग्यानिक और चित्रकार थे टेलेविजन का आविशकार टेलेवीजिन का आविशकार वेज्ञानिक जॉन बेर्ड ने 1940 में किया था इनका जन्म 14 अगस्त 1888 हेलसेंबर्ग युनाइटेट किंग्डम में हुआ था कंप्यूटर का आविशकार कंप्यूटर का आविशकार कॉनरोड स्यूजे ने 1981 में किया था जिसमें सिर्फ 14 शब्द स्टोर किये जा सकते थे बाद में चार्स बेबिज ने इसका सुधार किया था बल्ब का आविशकार बल्ब का आविशकार थॉमस एडिसन ने किया था जो महान अमेरिकी आविशकारक एवं व्यवसाई थे 21 अक्टूबर 1889 एको एडिसन ने 40 घंटों से अधिक समय तक बिजली से जानलेवा निर्वाद बल्ब विशकार को भेट किया सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं